आज से हम इस सीरीज़ में सॉर्टिंग के एल्गोरिदम्स देखने वाले हैं। सो, हमारे पास कई सॉर्टिंग के एल्गोरिदम्स हैं like bubble sort, selection sort, insertion sort, quick sort है, मर्ज सॉर्ट है। इन सभी को हम इस सीरीज़ में अब देखने वाले हैं। तो आज हम एकदम बेसिक से स्टार्ट करने वाले हैं जो कि है बबल सॉर्ट। इससे पहले कि हम सॉर्टिंग एल्गोरिदम्स में आगे बढ़े, लेट मी रिमाइंड यू, हमने सर्चिंग एल्गोरिदम्स कवर किए हैं। सो अगर आपने नहीं देखे हैं तो do check out that, link आपको डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं। सो सॉर्टिंग का मतलब क्या होता है? तो किसी भी चीज़ को सॉर्ट करना यानी उसे प्रॉपर ऑर्डर में अरेंज करना। सो जनरली हमारे पास दो मेन ऑर्डर्स है, असेंडिंग ऑर्डर और डिसेंडिंग ऑर्डर। सो जब भी हम किसी चीज़ को सॉर्ट करते हैं तो हम उसे आइदर असेंडिंग ऑर्डर में या तो फिर डिसेंडिंग ऑर्डर में क्या करते हैं, अरेंज करते हैं। सो, अब हम देखने वाले हैं बबल सॉर्ट। सो वो भी एक सॉर्टिंग एल्गोरिदम है। सो हम इसमें भी देखेंगे कि हम किस तरीके से किसी भी डेटा सेट का, किसी भी कंटेनर के एलिमेंट्स को प्रॉपरली सॉर्ट करते हैं। So let's start. सो अब हम बबल सॉर्ट का डेफिनेशन देख लेते हैं। So bubble sort is the simplest sorting algorithm. हम आगे और भी सॉर्टिंग के एल्गोरिदम्स देखने वाले हैं और जब आप उन्हें देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि बबल सॉर्ट जो है वो सबसे सिंपल सॉर्टिंग एल्गोरिदम है that works by repeatedly swapping the adjacent elements if they are in the wrong order. तो बबल सॉर्ट एक ऐसा सॉर्टिंग एल्गोरिदम है जिसमें कि हम क्या करते हैं, रिपीटेडली मतलब कंटिन्यूसली हम क्या करते जाते हैं, स्वैपिंग करते रहते हैं। स्वैपिंग यानी इंटरचेंज करना, इसके जगह इसे लेना, इसके जगह इसे लेना, स्वैप करना। सो हम कंटिन्यूसली रिपीटेडली एलिमेंट्स को स्वैप करते जाते हैं अगर वो रॉन्ग ऑर्डर में है। लाइक like अगर हमें चाहिए कि सब छोटे से बड़े में हो और बीच में कोई एक बड़ा एलिमेंट है तो हम उसे स्वैप करेंगे। सो एक सिंपल सा एग्जाम्पल, मैं पूरा एग्जाम्पल तो नहीं दे रहा हूँ, उसके बाद में दूंगा एक शॉर्ट एग्जाम्पल ताकि आपको समझ में आए। जैसे कि आप यहाँ पर देख लीजिए, ये फाइव और वन है। अगर मैं चाह, अभी यहाँ पे रॉन्ग ऑर्डर में, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि छोटा वाला एलिमेंट पहले आए, बड़ा वाला एलिमेंट बाद में आए, तो मैं क्या करूँगा, इससे यहाँ से स्वैप कर दूँगा, इससे यहाँ स्वैप कर दूँगा, यानी अब वन यहाँ आ जाएगा और फाइव जो है वो यहाँ आ जाएगा। ऐसे ही हम हर एलिमेंट्स के साथ करेंगे, वो भी कई बार करेंगे, तब जाके हमें एट द एंड क्या मिलेगा, हमारा प्रॉपर सॉर्टेड डेटा सेट जो है वो मिलने वाला है। सो, पहले हम एक शॉर्टली इसका एग्जाम्पल एल्गोरिदम जो है वो देख लेते हैं, फिर एक प्रॉपर एग्जाम्पल के साथ हम इसे सॉल्व करके देखेंगे और समझेंगे कि इसका पूरा प्रॉपर फंक्शनिंग जो है वो कैसे हो रहा है। सो नाउ सी, मैंने यहाँ पे एल्गोरिदम लिखा हुआ है, बट इस एल्गोरिदम में आप जैसे कि देख सकते हो स्टेप्स से मतलब सूडो कोड मैंने ज़्यादा लिखा हुआ है। यहाँ पर सूडो कोड लिखने का मोटिव ये है ताकि आपको इसका पूरा वर्किंग जो है वो समझ में आए। अगर आप चाहते हैं कि आप स्टेटमेंट वाइज लिखें तो आप इसी सूडो कोड को समझने के बाद अपने हिसाब से सेंटेंस फ्रेम करके भी लिख सकते हैं। मैंने इसे सूडो कोड के फॉर्मेट में इसलिए लिखा है ताकि समझाने में ईजियर हो। So let's start. So let R be a data set with n elements. मान लेते हैं कि ये हमारा एक डेटा सेट है जिसका नाम है आर और इसके अंदर ऑल टोटल कितने एलिमेंट्स हैं, एन एलिमेंट्स है, which are to be sorted. और इन एलिमेंट्स को हमें क्या करना है, सॉर्टेड करना है। उसको थोड़ा मैं अनसॉर्टेड लिखता हूँ।
हाँ, which are to be sorted in ascending order and set temp to 0. So मान लेते हैं यह एक हमारा डेटा सेट है जिसका नाम एर है, जिसके अंदर n एलिमेंट्स है। फिलहाल तो n का वैल्यू आप जैसे जान सकते हो 6 है, और इसे हमें सॉर्ट करना है कौन से ऑर्डर में, असेंडिंग ऑर्डर में। अगेन आप Bubble Sort को यूज़ करके सिर्फ असेंडिंग ऑर्डर ही नहीं, आप डिसेंडिंग ऑर्डर में भी सॉर्ट कर सकते हैं, बड़े से छोटे वाले मैनर में भी सॉर्ट कर सकते हैं। बट एट प्रेजेंट मैं इसे असेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट कर रहा हूँ, यानी छोटे से बड़े ऑर्डर में सेट करने का लॉजिक यहाँ पे लिखा हुआ है। और साथ में हमें टेम्प नाम का एक वेरिएबल बनाना है जिसको हमें स्टार्टिंग में क्या सेट कर देना है, ज़ीरो सेट कर देना है। अब इसका फंक्शनिंग होता कैसे है अब हम वो देखेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहली चीज़ तो हमारे पास दो लूप्स होने वाले हैं, दो फॉर लूप्स हैं, ओके, और वो दोनों फॉर लूप्स नेस्टेड है, यानी बाहर वाले फॉर लूप के अंदर हमारा अंदर वाला फॉर लूप है। सो, क्या कहा गया है, सो इन लूप्स का फंक्शनिंग ज़रा ध्यान से देखिएगा। तो for I in the range 0 to n, यानी ये जो आई का वैल्यू है हमारा वो कहाँ से कहाँ तक होने वाला है, 0 से लेके एन तलक, यानी एन से एक कम होने वाला है, क्योंकि रेंज फंक्शन में जब हम दो पैरामीटर्स देते हैं तो हमेशा वो 0 से लेके, यानी पहले पैरामीटर से लेके दूसरे पैरामीटर से एक कम तक चलता है। सो, अगर मैंने यहाँ एन दिया है तो ये लूप जो है वो एन माइनस वन तलक ही चलने वाला है। सो, अगर मैं यहाँ पे एन का वैल्यू मेरा 6 है, ओके, सो ये लूप जो है वो 0 से लेके 5 तक चलेगा, यानी 0 1 2 3 4 5। ओके, फॉर जे, और उसके अंदर for J in the range I plus one to N, और जे का वैल्यू, अगर आई का वैल्यू हम इनिशियली मान लेते हैं 0 है, तो जे जो है वो कहाँ से चलने वाला है, जे जो है वो आई प्लस वन यानी 0 प्लस वन। अब अगर अभी आई का वैल्यू 0 है, ओके, तो जे का वैल्यू क्या होगा, 0 प्लस वन यानी 1, 1 से लेके एन तलक किस कौन सा लूप चलने वाला है, जे चलने वाला है। सो बेसिकली हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, आई के हर वैल्यू के लिए, ओके, आई के हर वैल्यू के लिए उसके आगे के जितने भी एलिमेंट्स हैं उन सब पे हम इटरेट कर रहे हैं using this inner loop. Okay, तो जैसे भी यहाँ पे आई का वैल्यू 0 था तो 0 के बाद के जितने भी एलिमेंट्स हैं हम इन सब पे इटरेट कर रहे हैं यूजिंग दिस इनर लूप, और हम कंपेयर कर रहे हैं इनके एलिमेंट्स को और आई वाले पोजीशन में जो एलिमेंट है उसको। तो अगर इन यहाँ पर कोई भी एलिमेंट आई वाले एलिमेंट से छोटा है तो हम उसे आई वाले पोजीशन में भेज दे रहे हैं। अब इसके चलते होता क्या है, बेसिकली आई का जब एक इटरेशन ख़त्म होता है और इनर लूप का पूरा एक एग्जीक्यूशन कंप्लीट होता है, तो हमें आईथ पोजीशन में इन सबसे छोटा या पूरे डेटा सेट में जो छोटा एलिमेंट है वो मिल जाता है। जैसे अभी यहाँ पे हम लोग का आई का वैल्यू ज़ीरो था और जे जो है वो आई के बाद से लेके आगे के जितने भी एलिमेंट्स हैं उन सब पे इटरेट किया और हमें जब ये जे का इटरेशन ख़त्म हुआ तो आप देख सकते हैं पूरे डेटा सेट में एट प्रेजेंट सबसे छोटा एलिमेंट जो है वो हमें आईथ पोजीशन में मिल चुका है। अब आगे नेक्स्ट इटरेशन जब होगा तो अब आई का वैल्यू क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, क्योंकि जे का तो पूरा एग्जीक्यूशन हो गया पर आई का वैल्यू अभी ज़ीरो पे ही हुआ था, ज़ीरो जब था आई का वैल्यू तब एग्जीक्यूट हुआ था। अब आई का वैल्यू क्या हो जाएगा, वन। तो जब आई का वैल्यू वन होगा तो जे जो है वो कहाँ से एग्जीक्यूट होगा, आई प्लस वन यानी वन प्लस वन, टू से लेके यहाँ तक। ओके, तो अब जे जो है वो यहाँ से लेके यहाँ तक के सारे एलिमेंट्स को आईथ पोजीशन वाले एलिमेंट के साथ कंपेयर करेगा और अगेन इन सब में इसको छोड़ दीजिए, ये अब निकल चुका है, तो अब इन सब में जो छोटा एलिमेंट है वो यहाँ पे आएगा। फिर अगेन I का वैल्यू टू होगा, फिर जे का लूप जो है वो यहाँ से लेके यहाँ तक चलेगा और उन सब में इन चारों में जो छोटा होगा वो सेकेंड पोजीशन में आएगा। तो कुछ इस तरीके से आप देखेंगे हर एक आई वाले या आउटर लूप के इटरेशन के साथ साथ आई के पोजीशन में आपको एक एक छोटे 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 एलिमेंट्स जो हैं वो मिलते मिलते जाएंगे और एट द एंड जब आपका आई का वैल्यू पूरा यहाँ पे आ जाएगा तब आप देखेंगे कि पूरा का पूरा जो एरे है आपका वो क्या हो चुका है, सॉर्ट हो चुका है। तो हम यहाँ पे असेंडिंग ऑर्डर में कर रहे थे ना। क्वेश्चन अराइजेस, अगर मुझे डिसेंडिंग ऑर्डर में करना है तो क्या करेंगे, कुछ नहीं करना है आपको, सिर्फ यहाँ पे ये जो ग्रेटर वाला साइन है इसको आपको लेसर कर देना है, इसके सिवाय और कुछ भी चेंजेस नहीं होंगे। तो यहाँ पे आपको स्मॉलर एलिमेंट्स मिल रहे थे, वहाँ पे आपको ग्रेटर एलिमेंट्स मिलते मिलते जाएंगे। सो अब हम इसको एक प्रैक्टिकली एक एक एग्जाम्पल के साथ समझते हैं पूरे पासेस के साथ। और हाँ, एक और चीज़, बहुत से जगह आप सुनेंगे कि बबल सॉर्ट में पासेस होते हैं, तो पासेस मतलब क्या, ये आई के हर एक इटरेशन को हम एक पास बोलते हैं। हर एक पास में बहुत से कंपैरिजन्स होते हैं और हर एक पास के ख़त्म होने के बाद हमें एक एक स्मॉलेस्ट एलिमेंट जो है वो मिलते मिलते जाता है। तो जब इनिशियल वाला इटरेशन में वो पहला पास था उसके अंदर हमें ये वाला सबसे छोटा एलिमेंट मिल चुका है। फिर जो दूसरा पास होगा वहाँ पे आई का वैल्यू ये होगा, जे के जे जो जे वाला जो लूप है वो इन सब पे इटरेट होगा और अगेन इन सब में जो छोटा वैल्यू है कौन है, सिक्स, तो वो हमें यहाँ पे मिल जाएगा। फिर तीसरा पास आएगा तो वहाँ पे आई का वैल्यू ये होएगा, जे का वैल्यू ये सारे होंगे और इनमें इटरेशंस कंपैरिजन्स होंगे और उसके बाद में जो सबसे छोटा कौन होगा, एट, वो हमें यहाँ पे मिल जाएगा। ओके, सो हम इसका एक एग्जाम्पल के साथ देखते हैं ताकि आपको बेटर समझ में आए। सो, यहाँ पे मैंने एक एग्जाम्पल यहाँ पे लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं कुछ एलिमेंट्स है इस डेटा सेट में और हमें इसे सॉर्ट करना है using bubble sort. So let's start. बिल्कुल मैंने आपको जो सूडो कोड लिखा हुआ था हम बिल्कुल उसके हिसाब से चलेंगे, आपको बस उसे दिमाग में रखना है और साइमल्टेनियसली इसे समझते जाना है। So without any delay start करते हैं। तो इनिशियली हमारा आई का वैल्यू आप देख सकते हैं one two three four five, total पाँच एलिमेंट्स है। तो ज़ीरो से हमारा आई का वैल्यू स्टार्ट होगा। तो इनिशियली फर्स्ट इटरेशन में इटरेशन वन ऐसे हम इटरेशन नहीं लिखते क्योंकि यहाँ पर इटरेशन के अंदर इटरेशन हो जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे हमारे नेस्टेड लूप्स है। तो मैं आई का वैल्यू लिखता हूँ, हर आई के वैल्यू के लिए हमारे पास मल्टीपल जे के वैल्यूज होंगे। तो इनिशियली हमारा आई का वैल्यू जब ज़ीरो है, यानी हमारा ये वाला वैल्यू जो है ये हमारा आई है। ओके, आई का वैल्यू ज़ीरो यानी इस पोजीशन में जो भी एलिमेंट है ये हमारा आईथ पोजीशन वाला एलिमेंट है। तो हमारा जे वाला जो लूप है वो किस पे चलने वाला है, इन चारों पे चलने वाला है। ओके, तो हमारा जे वाला लूप जो है इन सब में इटरेट होएगा और हम क्या करेंगे, उससे आई वाले के साथ कंपेयर करेंगे और देखेंगे। तो अभी इनिशियली जब हमारा आई का वैल्यू ज़ीरो है तो सबसे पहले तो जे जो है वो यहाँ से चलने वाला है। सबसे पहले जे का वैल्यू क्या होएगा, वन। तो अभी देखिए जे वाले पोजीशन में जो भी एलिमेंट है, अब आई वाले पोजीशन में ये एलिमेंट है। तो क्या कहा था मैंने कि अगर ये हमें इसे असेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट करना है तो क्या ये जो है ये इससे ग्रेटर है, तो ऑब्वियसली नहीं है, तो हमें कुछ नहीं करना। तो जे का वैल्यू अब क्या हो जाएगा, टू। तो जब जे का वैल्यू टू होगा तब हमें देखना है। तो यहाँ टू पे मान लेते हैं अभी इसका कुछ नाम ले लेते हैं ताकि आपको समझने में थोड़ा आसानी हो। या तो डेटा है इस डेटा सेट का नाम, और यहाँ पे मैं बताता हूँ। तो अभी डेटा ऑफ जे यानी डेटा ऑफ टू, ये सेकंड पोजीशन में जो भी एलिमेंट है, कौन सा एलिमेंट है, टू। क्या वो डेटा ऑफ आई यानी फाइव इससे छोटा है, तो यस ये इससे छोटा है, तो हमें क्या कर देना है, इस दोनों को स्वैप कर देना है। तो अब हम इन दोनों को जब स्वैप कर देंगे तब हमारा जो डेटा सेट है वो कुछ इस तरीके से दिखेगा। जे वाले इटरेशन के बाद हमारा डेटा सेट जो है वो क्या हो जाएगा, ऐसा two nine five three four. Okay, हमने क्या किया है बेसिकली टू और फाइव को अभी स्वैप कर लिया है। अभी भी हमारा आई का वैल्यू ज़ीरो है, पर अब हमारे आईथ पोजीशन में कौन सा एलिमेंट है, टू है, ना कि फाइव है। अब जे का वैल्यू टू हो चुका है, अब जे का वैल्यू क्या होगा, थ्री। तो जब जे का वैल्यू थ्री होगा तो डेटा के थर्ड पोजीशन में कौन सा एलिमेंट है, थ्री है, और यहाँ पे अब हम इसको रेफर करेंगे, इससे नहीं। तो हम यहाँ पे देखते हैं, तो अभी आइथ पोजीशन में अभी भी कौन सा है, जीरोथ पोजीशन में कौन सा एलिमेंट है, टू है। और अब हमारा जे का वैल्यू थ्री हो चुका है, तो हम ये वाले एलिमेंट को देखेंगे। सो अभी कंपेयर करिए दोनों को, तो डेटा के आइथ पोजीशन में जो भी एलिमेंट है क्या वो ग्रेटर है डेटा के जेथ पोजीशन में जो एलिमेंट है उससे, तो ऑब्वियसली नहीं है, तो हमें कुछ नहीं करना है। अभी भी यहाँ पे एरे का स्टेट बिल्कुल ऐसे का ऐसा ही रहने वाला है, मैं लिख नहीं रहा हूँ, आप चाहें तो लिख सकते हैं। अभी जे का वैल्यू जो है वो क्या हो जाएगा, फोर। तो बेसिकली अब हम यहाँ पे आ गए। अब हमें अगेन कंपैरिजन करना है। आई का वैल्यू अभी भी ज़ीरो है, तो ज़ीरो पोजीशन में जो भी एलिमेंट है डेटा में, तो data of zero is greater than data of four, obviously नहीं, नहीं है, two is Not greater than four, so इसका मतलब यहाँ पर भी हमें कुछ नहीं करना है। तो बेसिकली अब जे जो है वो पूरी इन चारों से ट्रेवर्स हो चुका है। जे का वैल्यू वन टू थ्री फोर हो चुका है और हमने उन सबको आई के साथ कंपेयर किया और अब आप देख सकते हो ओनली एक ही जगह हमें स्वैपिंग करनी पड़ी, वो है ये वाला प्लेस जो जे का वैल्यू टू था। अब ये पूरा i is equals to zero वाला पास कंप्लीट होने के बाद हमारा जो एरे का स्टेट है वो कुछ ऐसा है, टू नाइन फाइव थ्री और फोर। सो अब आप देखेंगे आई का वैल्यू हमारा ज़ीरो था, अब हमें ज़ीरोथ पोजीशन में सबसे छोटा एलिमेंट मिल चुका है इस डेटा सेट में। अब हमें इस वाले इसके से अभी कुछ भी लेना देना नहीं, अब ये सबसे छोटा हमें मिल चुका है, अब हमें यहाँ इन पे फोकस करना है। तो अब हमारा आई का वैल्यू जो है वो क्या हो जाएगा, वन। तो अब बेसिकली हमारे फर्स्ट पोजीशन में कौन है, नाइन। ओके, अब तो अगर ये हमारा आई है तो हमारा जे वाला लूप किस पे चलेगा, इन तीनों पे चलेगा। तो हमारा जे का वैल्यू जो है वो कौन से, कहाँ से स्टार्ट होगा, टू थ्री और फोर से। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। तो अब आई का वैल्यू वन है तो जे जो है वो आई प्लस वन से लेके एन पे चलने वाला है। तो जे का सबसे पहला वैल्यू जो है वो क्या होने वाला है, टू होने वाला है। तो ये है। तो अभी आप मुझे बताइए कि ये जो डेटा है इसके टूथ पोजीशन पे, सेकंड पोजीशन में क्या है, जेथ पोजीशन में क्या है, फाइव है, और इसके आइथ पोजीशन में क्या है, नाइन है। ओके, हमें ये वाले को भी देखना ही नहीं, ये हमारा आई भी है ही में। हर एक पास के बाद अब मैंने कहा था एक एक एलिमेंट जो है, स्मॉलेस्ट एलिमेंट जो होगा वो निकलते निकलते जाएगा। तो अभी ये वाला सेकंड पास जो है जिसमें कि आई का वैल्यू हमारा वन है, तो अभी देखिए data of I is greater than data of J, yes data of I यानी नाइन जो है वो ग्रेटर है किससे, डेटा ऑफ जे से। तो हमें क्या करना है, स्वैप कर देना है। तो स्वैप कर देंगे तो हमारा डेटा सेट कुछ ऐसा दिखने लगेगा। टू तो पहले से था ही था, इन दोनों को हम आपस में स्वैप करने वाले हैं। तो अब टू के बाद क्या आ जाएगा, फाइव आ जाएगा, और उस फाइव के जगह पे क्या आ जाएगा, नाइन आ जाएगा। और अब ये हमारा थ्री है, ये हमारा फोर है। सो अभी j is equals to two के बाद अगर आप देखेंगे, अब फर्स्ट पोजीशन हमारे आईथ पोजीशन में अभी क्या आ चुका है, फाइव आ चुका है। और अब हमारा जो जे का वैल्यू है जो कि पहले टू था, अब थर्ड इटरे, अब यहाँ पे जे का वैल्यू जो है वो क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। तो अब हमारा जे का वैल्यू जो है वो ये है, ये वाला इंडेक्स, और वहाँ पे क्या है, थ्री। नाउ सी अब जे का वैल्यू जो है वो क्या है, थ्री है। तो अभी थर्ड इंडेक्स में आप देखेंगे थ्री ही है, और आई का वैल्यू हमारा अभी भी वन है और वन पे क्या है, फाइव है। सो बेसिकली डेटा मैं यहाँ पे लिख नहीं रहा हूँ, समझ जाइए कि ये डेटा सेट का भी नाम डेटा ही है, क्योंकि सेम डेटा सेट ही है, उसमें बस हम पोजीशन वाइज हम एलिमेंट्स को स्वैप कर रहे हैं, तो नाम वही रहने वाला है। तो जब मैं यहाँ पर भी बोलता हूँ डेटा ऑफ आई या डेटा ऑफ जे, तो इसका मतलब है मैं इस डेटा सेट को रेफर कर रहा हूँ। सो अभी जे का वैल्यू थ्री है। अभी देखिए, अब यहाँ पे चेक करिए, data of I is greater than data of J, काटना इसको। So data of I obviously five is greater than data of J यानी थ्री। तो हम क्या करेंगे, अगेन हम क्या कर देंगे, इन दोनों को आपस में स्वैप कर देंगे। सो, अब हमारे आईथ पोजीशन में आ जाएगा थ्री और जेथ पोजीशन में आ जाएगा five. So two three nine five और क्या आ जाएगा इधर फोर। सो अब अगर आप ध्यान से देखेंगे, अब हमारा जे का वैल्यू जो है वो थ्री था इधर, तो यहाँ पे थर्ड पोजीशन में ज़ीरो वन टू थ्री इस पर फाइव आ चुका है। और फर्स्ट पोजीशन हमारा आई का जो पोजीशन, आई आई वाले पोजीशन में क्या आ चुका है, थ्री आ चुका है। सो अब हमारा जे जो है वो थ्री तक जा चुका है। अब एक और इटरेशन उसे कंप्लीट करना है, वो मैं यहाँ पे लिखता हूँ। सो जब जे का वैल्यू हो जाएगा फोर, तो जब जे का वैल्यू यहाँ पे क्या होने वाला है, फोर होने वाला है। अब देखिए यहाँ पे फोर्थ इंडेक्स में भी यहाँ पे एलिमेंट भी क्या है, फोर ही है। अब हमारा आई का वैल्यू अभी भी क्या है, देख सकते हो आप वन है, यानी हमारे डेटा के आईथ पोजीशन में क्या है, थ्री है। तो अगेन आपको वही चीज़ कंपेयर करना है, क्या कि क्या डेटा ऑफ आई यानी फर्स्ट पोजीशन में जो एलिमेंट है is greater than data of J, यानी फोर्थ पोजीशन में जो एलिमेंट है उसे ज़्यादा है क्या। तो क्या थ्री जो है वो फोर से ज़्यादा है? ऑब्वियसली नहीं है, तो हम यहाँ पे कोई स्वैपिंग नहीं करने वाले, हमारा data set as it is रहने वाला है। तो मैं लिख लेता हूँ, लास्ट इटरेशन है two three nine five four, second वाले पास का ये लास्ट इटरेशन था। अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो अब हम ये वाले फर्स्ट इटरेशन के बाद, फर्स्ट पास के बाद हमें टू जो है वो सबसे छोटा एलिमेंट मिल चुका था। उसके बाद में हमने सिर्फ इतने एलिमेंट्स को कंपेयर किया था। अब अगर आप ध्यान से देखेंगे इन सब में सबसे छोटा कौन है, थ्री, और आई का पोजीशन, आई का वैल्यू क्या था, वन। तो आप देखेंगे आईथ पोजीशन में हम जिन चार एलिमेंट्स को कंपेयर कर रहे थे उसमें सबसे छोटा एलिमेंट आ चुका है। ओके, सो अब ये भी हमें मिल चुका है। सो अब हमारा डेटा का वैल्यू जो था वो कुछ ऐसा था। ओके, या ऐसा है। अब हमारा थर्ड इटरेशन या बोल सकते हो थर्ड पास, जिसमें हमारा आई का वैल्यू जो है वो क्या हो जाएगा, अब यहाँ पे वन था तो अब क्या हो जाएगा, टू। सो अब ये जो है ये मेरा आई का वैल्यू है। अब मुझे इन दोनों से मतलब है नहीं, क्योंकि ये हमारे छोटे छोटे एलिमेंट्स मिल चुके हैं, ये साइड आउट हो चुके हैं। अब हमें इन तीनों का मेन सिनारियो है। सो अब हम देखते हैं, सो अब हम क्या करने वाले हैं, सेम चीज़, जब आई का वैल्यू टू है, अब जे जो है वो कहाँ से कहाँ तक चलने वाला है, डेफिनेटली इन दोनों पे ही चलेगा जे। ओके, सो अब पहले तो हमारा जे का वैल्यू क्या हो जाएगा, थ्री से, अभी देखिए आई का वैल्यू टू है और जे जो है वो कहाँ से चलने वाला है, आई प्लस वन यानी थ्री और फोर पे। तो जब जे का वैल्यू थ्री होगा, ओके, तो जे का वैल्यू जब होगा थ्री, अभी हमें कंपेयर करना है, क्या data of I is greater than data of J? Yes, data of I यानी nine is greater than data of J यानी फाइव। तो हमें क्या करना है, स्वैप करना है। अब फाइव यहाँ आ जाएगा, नाइन यहाँ आ जाएगा। तो इसके बाद में हमारा जो स्टेट है डेटा का वो कुछ इस तरह का होगा, two three five nine four.
ओके, अब यहाँ पर आई का वैल्यू मेरा टू है, यानी ये वाला मेरा आई है, और अब हमारा जे का वैल्यू जो है वो थर्ड थ्री, तो तभी इसमें इस वाले इटरेशन में थ्री था, अब जे का वैल्यू क्या हो जाएगा फोर। अब यहाँ पे फोर्थ इंडेक्स मेरा ये है। तो अगेन वही चेक, क्या data of I is greater than data of J? Yes, data of I is greater than data of J, five is greater than four. Again हम क्या कर देंगे, स्वैप कर देंगे, फाइव यहाँ आ जाएगा, फोर यहाँ आ जाएगा। तो अब फाइनल ये वाले पास के एंड में हमारा डेटा का स्टेट जो है वो कुछ इस तरह से आपको दिखेगा। सॉरी, मैंने मिस्टेकनली यहाँ पे या यहाँ पर नाइन्स के साथ हमने कुछ भी नहीं किया था, यहाँ पर हमारा फाइव। तो बेसिकली हमने फोर और फाइव का आपस में स्वैप किया था। सो, अब थर्ड इटरेशन या आप बोल सकते हो थर्ड पास के बाद में हमारा जो डेटा सेट है वो कुछ इस तरह से दिख रहा है, टू थ्री फोर, स्टार्टिंग के तीन एलिमेंट्स। अब देखिए आई का वैल्यू था टू, तो अब आप सेकेंड इंडेक्स में देखेंगे तो इन जितने भी एलिमेंट्स को हम कंपेयर कर रहे थे उनमें सबसे छोटा कौन था, फोर। अब वो हमारे सेकेंड वाले इंडेक्स में आ चुका है, आईथ पोजीशन में आ चुका है। अब हम अगले वाले पास की तरफ बढ़ेंगे, यानी हमारा आई का वैल्यू जब क्या हो जाएगा थ्री। सो अब हमारा आई का वैल्यू ही थ्री है और अब हमारा जे का वैल्यू इज़ लाइक दिस, तो जे का वैल्यू ये है, यानी अकेला एलिमेंट है तो इसका इंडेक्स भी मैं लिख लेता हूँ। तो यहाँ पर अब हम बेसिकली क्या करने वाले हैं, सेम वही लॉजिक है। अब जे का वैल्यू क्या है हमारा, आई प्लस वन से स्टार्ट होता है, तो जे का वैल्यू हमारा है फोर। तो कंपेयर करिए, क्या data of I is greater than data of J? तो yes, data of I is greater than data of J. तो हम क्या करेंगे, स्वैप कर देंगे, तो हमारा डेटा सेट कुछ इस तरह से दिखेगा, टू थ्री फोर फाइव और नाइन। सो नाउ सी, अब हमारा आई का वैल्यू जो है वो था थ्री और जे का वैल्यू फोर। अब आगे तो कुछ है नहीं, इसलिए और आगे ये लूप चलने वाला है, जे वाला जो लूप है वो चलने वाला है नहीं। अब हमारा जो सूडो कोड हमने लिखा था उसके हिसाब से क्या लिखा था हमने, for I in range zero comma N, where N was data set का पूरा साइज। सो, अगर यहाँ पे डेटा सेट का पूरा साइज में देखूँ तो क्या है वो फाइव है, तो zero comma five, range of zero comma five. पर अगर आप रेंज फंक्शन को पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि इसका मतलब क्या होता है, ज़ीरो वन टू थ्री फोर, पूरा फाइव तक नहीं जाता है ये। ओके, तो यहाँ पर इस लॉजिक से अभी अगर हम देखें तो हमारा आई का वैल्यू जो है, यानी हमारा जो आउटर लूप का वैल्यू है, अब ये थ्री तलक आया है तो अब आगे वो किसके तरफ जाएगा, फोर तलक, मतलब ये वाला इंडेक्स, ये वाले इंडेक्स में भी आई का वैल्यू आएगा। सो अब आगे हमारा आई का वैल्यू जो है वो क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा। पर आप अगर ध्यान से देखेंगे इसके आगे और कोई भी एलिमेंट्स है ही नहीं, तो जे जो है उसके लिए कुछ बचा ही नहीं है। तो इसके लिए आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो, आउटर लूप में यहाँ पर आप एन माइनस वन दे दो, क्योंकि अगर आप यहाँ पे एन माइनस वन देंगे तो ये क्या हो जाएगा, उसी के ही एग्जाम्पल के साथ समझते हैं, फाइव है तो यहाँ पे एन माइनस वन देंगे तो क्या हो जाएगा, range of zero comma फोर हो जाएगा। ज़ीरो कमा फोर यानी ज़ीरो वन टू थ्री, तो ये बेसिकली यहाँ तक ही आएगा, इस वाले आई का वैल्यू यहाँ तक ही आएगा। ऐसा करने के पीछे मेन रीज़न ये है क्योंकि अगर हम यहाँ तक आते हैं तो आगे हमारे पास जे के लिए कुछ है नहीं। अगर आप नहीं भी करेंगे एज इट इज़ एन लिख के छोड़ देंगे तभी भी इट्स फाइन, बट एक इटरेशन, एक पास एक्स्ट्रा आपका जाएगा, तो वो हमें अगर नहीं चाहिए तो हम यहाँ पे क्या कर देंगे, एन माइनस वन दे देंगे, दैट्स इट। सो कोड में वो आपको बेटर समझ में आएगा। तो फिलहाल के लिए तो आप ये देख सकते हैं कि हमारा जो इटरेशंस है पूरे पासेस जो है कंप्लीट हो चुके हैं, और यहाँ पे आप देख सकते हैं आई का वैल्यू जब थ्री था और तब हमारा जे का वैल्यू फोर हुआ, हमने कंपैरिजन कर दिए। अगर आप चाहें तो आप एक और एक्स्ट्रा पास लगा सकते हैं। अगर आप यहाँ पे एन लेते हैं तो आपका एक और एक्स्ट्रा पास लगेगा जहाँ पर कि आई का वैल्यू आपका फोर होगा, पर वहाँ पे जे के लिए कुछ एलिमेंट्स है ही नहीं। तो एनीवे आपका कंपाइलर कुछ काम उसमें करने वाला है नहीं, तो इंटरप्रेटर कुछ नहीं करेगा। सो हम बेसिकली क्या कर रहे हैं, तो वही चीज़ को मैं स्किप करने के लिए कह रहा हूँ। सो एनीवे अब हम आगे बढ़ेंगे कोडिंग की तरफ, पर उससे पहले मैं एक चीज़ बता दूँ। तो यहाँ पर ये कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ पर एट द एंड आपको जो है यहाँ पे क्या मिल चुका है, आपका सॉर्टेड एरे जो है वो मिल चुका है। देख सकते हैं आप पूरी तरह से असेंडिंग ऑर्डर में ये पूरी तरह से क्या है, सॉर्टेड है। सो अब इस पूरे बबल सॉर्ट की अगर मैं टाइम कॉम्प्लेक्सिटी की बात करूँ तो आप जैसे कि देख सकते हैं एल्गोरिदम जब मैंने लिखा था तब दो लूप्स थे हमारे, वो भी नेस्टेड। तो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी वाला वीडियो अगर आपने देखा होगा तो आपको पता होगा कि जब हमारे नेस्टेड लूप्स होते हैं तब हमारा टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होता है, big of N square. So in worst case, सबसे ख़राब केस, जब आप बोलोगे कि ये पूरा जो पूरा, मान लीजिए मुझे इसे असेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट करना है और ये पूरी तरह से डिसेंडिंग ऑर्डर में हमें दिया हुआ है, तो वो है हमारा वर्स्ट केस। और हमारा बेस्ट केस क्या है, बेस्ट केस तब होगा जब हमारा ये पूरा डेटा सेट पहले से ही क्या होगा, सॉर्टेड होगा। तो ये जो एल्गोरिदम है बबल सॉर्ट का, ये एवरेज केस और वर्स्ट केस दोनों में ही इसकी जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है वो बिग ऑफ एन स्क्वायर जाती है। अब इसके चलते ये बड़े डेटा सेट्स के लिए बिल्कुल भी सुटेबल एल्गोरिदम नहीं है, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा टाइम कंज्यूम करता है। जैसे कि आप देख सकते हैं बहुत से कंपैरिजन्स यहाँ पे होते हैं, इसके चलते बड़े डेटा सेट्स के लिए ये वाला sorting algorithm is not at all preferable. So इस एल्गोरिदम का, बबल सॉर्ट का सबसे मेन एडवांटेज ये है कि बाकी सारे सॉर्टिंग एल्गोरिदम से काफ़ी सिंपल है, इसे समझना काफ़ी ईजी है क्योंकि हम सिंपली कंपैरिजन्स करके ही इस एलिमेंट्स को क्या कर रहे हैं, सॉर्ट कर रहे हैं, बट स्वैप करके एलिमेंट्स को हम सॉर्ट कर रहे हैं। बट अगर आप इसका डिसएडवांटेज देखेंगे वो क्या है कि मेन डिसएडवांटेज इसका ये है कि इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी काफ़ी हाई है, बड़े डेटा सेट्स के लिए बिल्कुल भी प्रेफरेबल एल्गोरिदम नहीं है। So that's it. Bubble sort का आई थिंक आपको पूरा जो थियरी पार्ट है वो समझ में आ चुका होगा, इसका वर्किंग आपको समझ में आ चुका होगा। सो अब हम इसे कोड में देखते हैं। So let's switch to the coding part.
तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, अब मैं हमारे पाइथन के स्टैंडर्ड आईडीएलई में आ चुका हूँ और अब हम हमारा बबल सॉर्ट का जो कोड है उसे करेंगे। इससे पहले मैं फिर से आपको बोल रहा हूँ, अगर आपने थियोरी पार्ट नहीं देखा है तो उसे अच्छे से देखिए, क्योंकि मेन लॉजिक जो है उसे मैंने वहाँ पे समझाया है। जो सूडो कोड हमने वहाँ देखा है ऑलमोस्ट सेम हमारा जो कोड है वो भी होने वाला है। So just watch that prior watching practical video. So without any delay let's start. So पहले हम फाइल को हम सेव कर देते हैं। सो फाइल सेव एज, या कोई भी लोकेशन में किसी भी नाम से आप सेव कर सकते हैं। सो मैं इसे स्टोर करूँगा डेटा स्ट्रक्चर्स एंड प्रैक्टिकल्स में और मैं नाम देता हूँ बबल सॉर्ट। ओके, या अब पाइथन फाइल है, सो डॉट पी वाई या सेव इट। सो अब ऊपर देख सकते हैं नाम चेंज हो चुका है bubble sort dot P Y. So अब हम जो मेन लॉजिक है उसे लिखेंगे, बिल्कुल वैसे ही करेंगे जैसे हमने सर्चिंग का किया था। जो हमारा मेन लॉजिक है, हमारा बबल सॉर्ट का जो लॉजिक है उसे हम एक फंक्शन के अंदर रखेंगे। So let's start defining a function. So def function का नाम आप कुछ भी दे सकते हैं, मैं देता हूँ बबल सॉर्ट। ऐसा कुछ भी कंपल्शन नहीं है कि आपने फाइल का नाम जो रखा है वही आपको फंक्शन का नाम रखना होगा, आप अपने हिसाब से कुछ भी दे सकते हैं। नाउ सी, इससे पहले हम सर्च एल्गोरिदम्स कर रहे थे तो हम वहाँ पे दो पैरामीटर्स लेते थे, डेटा सेट जिसके अंदर से हमें डेटा को सर्च करना है, और दूसरा पैरामीटर होता था हमारा टारगेट, यानी जिस एलिमेंट को हमें सर्च करना है। यहाँ हमें सिर्फ क्या करना है, डेटा सेट को सॉर्ट करना है। तो मुझे सिर्फ एक ही पैरामीटर की रिक्वायरमेंट है, वो है डेटा, यानी वो डेटा सेट हमारा जिसको जिसको कि हमें सॉर्ट करना है। लेकिन मैं इसके साथ में एक और एडिशनल पैरामीटर ले रहा हूँ जो कि है साइज़, डेटा सेट का साइज़, वो भी यूज़र ही पास करेगा। बट अगर आप चाहें तो आप ये साइज़ वाले पार्ट को स्किप कर सकते हैं, क्योंकि साइज़ हम फंक्शन के अंदर भी कैलकुलेट कर सकते हैं। सो इट्स योर चॉइस, आप चाहे तो सिर्फ डेटा भी ले सकते हैं, अदरवाइज आप डेटा और साइज़ दोनों को भी ले सकते हैं। So give colon press enter, file को साइमल्टेनियसली सेव करते रहना है कंट्रोल एस से, या सो अब हम हमारे आगे का लॉजिक लिखते हैं। सो, देखिए अभी मैंने आपको बताया था कि बबल सॉर्ट में हम स्वैपिंग करने वाले हैं, तो हमें ऑब्वियसली एक टेम्पररी वेरिएबल की रिक्वायरमेंट है। सो हम पहले उसे इनिशियलाइज कर देते हैं, temp is equals to zero. ये टेम्प जो है ये हमारा टेम्पररी वेरिएबल है, ये हमें तब काम आएगा जब हम स्वैपिंग करेंगे। सो, अब हम हमारा नेस्टेड लूप्स लगाएंगे। तो हमारे पास दो फॉर लूप्स थे और एक जो कि नेस्टेड थे। आउटर लूप जो था वो पासेस के लिए था और जो इनर लूप था वो पास के बाद के सारे एलिमेंट्स में इटरेट करता था। So let's write code for that. So for I in range, तो रेंज में हमने मैंने आपको पहले ही बताया कि हमारे दो पैरामीटर्स होते हैं, तो कहाँ से कहाँ तक आई का वैल्यू जाएगा, ज़ीरो से लेके साइज़ माइनस वन तक। तो मैं साइज़ बेसिकली जो है वो यूज़र से ले रहा हूँ, जैसे कि मैंने कहा आप चाहे तो डेटा डॉट लेंथ लगाकर यहाँ पे साइज़ भी निकाल सकते हैं।
सो या ये हमारा आउटर लूप हो चुका है। अब हम हमारा इनर लूप लगाएंगे। सो जो हमारा इनर लूप है वो कहाँ से चलेगा? So for J in range, क्या बताया था मैंने आपको, ये कहाँ से कहाँ तक लग जाएगा? आई प्लस वन, जो भी आई का वैल्यू होगा उसके अहेड, उसके आगे वाले पोजीशन से लेके कहाँ तक, साइज तक, यानी साइज का वैल्यू जो होगा उससे एक कम तक। सो ओके, क्योंकि रेंज फंक्शन जो है उसमें सेकंड पैरामीटर हम जो भी देते हैं उससे एक कम तक जाता है। तो बेसिकली मैं यहाँ पे साइज माइनस वन लिख रहा हूँ, तो ये लूप जो है वो एक्चुअली कहाँ तक चलेगा, साइज माइनस टू तक, और ये जो है ये साइज माइनस वन तक का चलेगा। Okay, so let's write it. और ये हम ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमारे इंडेक्स वैल्यूज जो होते हैं वो क्या होते हैं, साइज से हमेशा एक कम होता है। ये मैंने आपको कई बार मेरे प्रीवियस वीडियोस में बताया। साइज अगर फाइव है तो हमारा मतलब साइज फाइव का मतलब क्या है कि हमारे पूरे डेटा सेट में पाँच एलिमेंट्स हैं, तो मुझे इटरेट कौन से इंडेक्स तक करना है, फोर तक ही करना है। तो मैं यहाँ पे रेंज फंक्शन का यूज़ करूँगा और उसमें सेकंड पैरामीटर में मैं साइज दूँगा। तो अगर यहाँ पे फाइव है तो रेंज फंक्शन बाय डिफॉल्ट कहाँ से कहाँ तक चलेगा, फोर तक ही चलने वाला। सो लाइक दैट। सो अभी मैंने दोनों लूप्स लिख लिए हैं। अब मैंने क्या बताया था कि अगर आइथ पोजीशन में जो भी डेटा है अगर वो ग्रेटर है किससे, जेथ पोजीशन वाले से, तो हम स्वैप करेंगे क्योंकि हम असेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट करें। ओके, सो लिखते हैं उसका लॉजिक। सो इफ डेटा, तो डेटा से मेरा मतलब ये मेरा डेटा सेट जो है वो, तो डेटा सेट के आइथ पोजीशन यानी मैं इंडेक्सिंग कर रहा हूँ। So if data at I is greater than data at J, then what I should do, I should swap. So अब स्वैपिंग का लॉजिक लिखेंगे। तो पहले हमें टेम्परेरी वेरिएबल में हमारे डेटा ऑफ जे को स्टोर कर देना है। ओके, सो अब डेटा ऑफ जे के जगह क्या रखना है, data of I. So data of J के जगह पे अब हम क्या दे देंगे, डेटा ऑफ आई, क्योंकि आई वाले पोजीशन में जो डेटा है वो जे वाले पोजीशन वाले डेटा से बड़ा है और हम असेंडिंग में सॉर्ट करें तो छोटा वाला वैल्यू पहले आना चाहिए, इसलिए हम जे वाले पोजीशन में जो भी डेटा है उससे हम क्या करेंगे, आई वाले पोजीशन में भेजने की कोशिश कर रहे हैं। तो इसके लिए हम पहले जे वाले को एक टेम्परेरी में रखते हैं, टेम्परेरी वेरिएबल में, फिर जे वाले पोजीशन में हम आई वाले पोजीशन के डेटा को डाल देते हैं, यहाँ पे वो असाइनमेंट हो रहा है। और अब हम क्या करेंगे, आई वाले पोजीशन में जो हमारा जे का डेटा जो कि टेम्प में फ़िलहाल स्टोर्ड है उससे हम असाइन कर देंगे। So data at J sorry I will be equal to data at sorry data at J नहीं टेम्प, क्योंकि अब डेटा एट जे क्या है, डेटा एट आई जो था वो अभी जे में स्टोर्ड है, मतलब जेथ पोजीशन में अब आई पोजीशन का डेटा जो है वो स्टोर्ड है। तो जेथ पोजीशन में जो डेटा था वो कहाँ है, वो टेम्प में है, और उससे ही हमें आईथ पोजीशन में रखना है। तो कुछ नहीं हो रहा है, बस प्लेस चेंजिंग हो रही है दो डेटा एलिमेंट्स की।
सो, अब हम फाइल को सेव कर देते हैं, कंट्रोल एस या। सो, अब हमें क्या करना है, जो हमारा सॉर्टेड डेटा सेट है उसे रिटर्न करना है, क्योंकि हम यहाँ पे फंक्शन में लॉजिक लिखे हैं। सो यूज़र हमें डेटा देगा और साइज़ देगा, डेटा सेट देगा और डेटा सेट का साइज़ देगा, और हम बदले में यानी हमारा जो फंक्शन है वो बदले में क्या रिटर्न करेगा उसे, sorted data set. So return indentation का थोड़ा ज़्यादा ध्यान रखिए, आपको दोनों फॉर लूप से बाहर निकल के रिटर्न करना है डेटा, अदरवाइज ये हर इटरेशन में डेटा रिटर्न करता रहेगा। So return data. Okay, so अगर आपको सर्चिंग एल्गोरिदम्स के कोड याद होंगे तो वहाँ पे हम एक वेरिएबल यूज़ करते थे फाउंड, जो कि जो कि बेसिकली ट्रू नहीं तो फॉल्स होता था। ट्रू होता था जब हमें एलिमेंट मिल जाए, अदरवाइज वो फॉल्स होता था, यानी हमें जब एलिमेंट नहीं मिल रहा है तो वो जो फाउंड होता था वो फॉल्स होता था और हम उससे रिटर्न करते थे ये बताने के लिए कि हमें एलिमेंट मिला है नहीं। तो यहाँ पर ऐसे कुछ हमें सर्च नहीं करना है, तो यहाँ पे हम पूरा डेटा सेट ही एज इनपुट भी ले रहे हैं और आउटपुट में भी हमें सॉर्टेड डेटा सेट ही रिटर्न करना है। That's it for our main logic. File को हम सेव कर देते हैं। अब हम एक छोटा सा डायग्रामेटिक इम्प्लीमेंटेशन देख लेते हैं लॉजिकल फ्लो के हिसाब से, ताकि आपको बेटर समझ में आए। तो जैसे कि अब आप लोग अपने स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं, मैंने बबल सॉर्ट का पूरा एक डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन बना के रखा हुआ है। यहाँ पे हमारे पास हमारा डेटा सेट है और इस डेटा सेट के साथ में हर एक iteration along with passes as well as nested elements का भी इटरेशन सब कुछ मैंने यहाँ पे ड्रॉ किया हुआ है तब for your better understanding. So let's start understanding the code along with the example. Okay, so अब यहाँ पर हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो देखिए ये तो बबल सॉर्ट वाला हमारा फंक्शन है, दो एलिफ दो पैरामीटर्स वो लेगा। सो अगर मुझे ये वाले डेटा सेट को सॉर्ट करना है तो मैं इस बबल सॉर्ट वाले फंक्शन को कॉल करूंगा, जहाँ पर कि मैं दो एट्रीब्यूट्स दूंगा। पहला तो मेरा ये डेटा सेट और दूसरा होगा इस डेटा सेट का साइज, जो कि क्या है सिक्स है। आप देख सकते हैं छः एलिमेंट्स है, one two three four five and six. So मैं इसे बबल सॉर्ट वाले फंक्शन को data along with its size यानी सिक्स जो है वो मैं पास करूँगा। तो अब ये फंक्शन किस तरह से फंक्शन करेगा, चलिए अब हम वो समझते हैं। तो सी, जैसे आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं मेरे पास दो फॉर लूप्स है नेस्टेड, एक आउटर है और एक इनर है। और इनर लूप जो है वो बेसिकली कंपैरिजन्स के लिए है, पर जो आउटर लूप है वो हमारे किसके लिए है, पासेस के लिए। याद रखिए आउटर लूप हमारे पासेस के लिए और इनर लूप हमारे कंपैरिजन। सो अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये जो आउटर लूप है ये बेसिकली कहाँ से कहाँ तक, जीरो से लेके साइज माइनस वन। साइज यहाँ पे हमारा क्या है, सिक्स है। सिक्स माइनस वन यानी क्या होगा, फाइव। तो ये वाला जो लूप है हमारा वो कहाँ से कहाँ तक चलेगा, जीरो से लेके फाइव। देखिए रेंज में हमने फाइव दिया तो फाइव से एक कम यानी फोर तक चलेगा। तो आई का वैल्यू आप यहाँ पे देख सकते हैं जीरो है, वन है, टू है, थ्री है और फोर है। क्योंकि ये लूप नेस्टेड है, अंदर एक और लूप है, तो फॉर एवरी I का वैल्यू, हर आई के वैल्यू के लिए जे वाला लूप जो है वो चलेगा। अब जे वाला लूप जो है वो कहाँ से कहाँ तक चलने वाला है, वो आई प्लस वन से लेके साइज तक। तो साइज जो है वो हमारा क्या है, सिक्स। तो सिक्स माइनस वन, क्योंकि यहाँ पे हम सिक्स दे रहे हैं तो सिक्स में से एक कम यानी फाइव तक। तो जब आई का वैल्यू जीरो है तो आप देख सकते हैं जे वाला लूप जो है वो आई प्लस वन यानी जीरो प्लस वन यानी वन से लेके कहाँ तक चल रहा है, फाइव तक। उस तरीके से जब आई का वैल्यू वन हुआ तो जे वाला लूप जो है वो आई प्लस वन यानी वन प्लस वन टू से लेके कहाँ तक चल रहा है, फाइव तक। जब आई का वैल्यू टू हुआ तो जे वाला लूप जो है वो थ्री से लेके फाइव तक चल रहा है। उस तरीके से आई का वैल्यू जब थ्री हुआ तो जे वाला लूप फोर और फाइव फिफ्थ एलिमेंट में इटरेट कर रहा है, और जब आई का वैल्यू फोर हुआ तो जे वाला लूप जो है वो आई प्लस वन यानी फाइव से लेके चल रहा है। अब लास्ट एलिमेंट भी वही है, तो एक ही एलिमेंट पे उसने इटरेट किया हम बोल सकते हैं। ओके, सो अब देखते हैं हो क्या रहा है। तो फॉर एवरी आई वाला loop, for every ith iteration J वाला जो है पूरा लूप चलेगा। इतना बात आप एक समझ जाइए क्योंकि ये नेस्टेड लूप है। तो इस लेट स्टार्ट। और हाँ, ये जो आउटर लूप है इसे मैंने बोला, जैसे कि बोला ये पासेस के लूप है, तो आप देख सकते हैं हर एक पास में, जैसे कि मैंने आपको बोर्ड में भी समझाया था, एक एक एलिमेंट सॉर्ट होके निकल रहा है। फर्स्ट पास में हमें सबसे छोटा एलिमेंट मिल गया, फर्स्ट पास खत्म होने के बाद। सेकेंड पास के ख़त्म होते होते हमें दो छोटे एलिमेंट, सबसे छोटे दो एलिमेंट्स जो है वो हमें मिल गए। थर्ड पास के ख़त्म होते होते हमारे पास तीन सबसे छोटे एलिमेंट्स आ चुके थे। फोर्थ पास के ख़त्म होते हुए हमारे पास सबसे छोटे चार एलिमेंट्स जो है वो आ चुके थे। और फिफ्थ पास के ख़त्म होते हुए सबसे छोटे पांच एलिमेंट्स आ गए थे। तो ऑब्वियसली एक ही एलिमेंट बचा था, तो वही हमारा लास्ट एलिमेंट या सबसे बड़ा एलिमेंट हम बोल सकते हैं। तो हमारा पूरा जो डेटा सेट था वो सॉर्ट हो चुका था फिफ्थ पास के ख़त्म होते। तो अब हम इनका वर्किंग समझते हैं। सो आउटर लूप जब रन होना स्टार्ट होगा तो इनिशियली आई का वैल्यू जो है वो क्या होगा, जीरो होगा। ओके, तो अभी जे का वैल्यू जो है वो क्या होगा, जे वाला लूप जो है वो कहाँ से कहाँ तक चलने वाला है, आई प्लस वन यानी वन से लेके पूरा फाइव तक। इस आई सिक्स है तो फाइव तक चलेगा। तो जब जे का वैल्यू वन हुआ, जब जे का वैल्यू वन हुआ तब हम देखते हैं डेटा एट जीरो, जीरोथ पोजीशन में क्या डेटा है, सेवन, मैंने डेटाज भी लिखे हुए हैं। और डेटा एट वन, वन पोजीशन में क्या है, एट। अभी हमें क्या करना है, हमें ये कंडीशन चेक करना है बस कि क्या data at I greater than data at J है। तो डेटा एट आई यानी हमारा जीरो पोजीशन में क्या है, सेवन, और डेटा एट जे यानी वन पोजीशन में क्या है, एट। तो क्या सेवन एट से बड़ा है, तो ऑब्वियसली नहीं है, तो ये वाला ये वाला पूरा पार्ट जो है वो रन होगा ही नहीं। तो इसीलिए हमारा डेटा सेट जो है वो बिल्कुल एज इट इज़ रहेगा, कोई चेंजेस नहीं। अब देख सकते हैं ये वाले डेटा सेट और इसमें कुछ भी चेंजेस नहीं है। एक और चीज़, हमेशा आप जब भी ये डेटा के वैल्यूज़ देखना होगा आप अपने ऊपर वाले डेटा सेट को रेफर करेंगे, ये वाले डेटा सेट को नहीं, क्योंकि हम इसी डेटा सेट के अंदर ही स्वैपिंग करने वाले हैं। तो इसीलिए आपको जो अपडेटेड डेटा सेट है उसे यूज़ करना है, इसलिए हम हमेशा हमारे ऊपर वाला जो भी डेटा सेट है उसे देखेंगे। ओके, अब जे का वैल्यू जो है वो वन था, अब वो ख़त्म हुआ। अब जे का वैल्यू क्या हो गया, टू, क्योंकि हम लूप में चल रहे हैं तो उसका वैल्यू बढ़ा नेक्स्ट इटरेशन। तो जब जे का वैल्यू टू हुआ, अब डेटा एट जीरो तो सेवन ही है, अब देख सकते हैं डेटा एट जीरो जो है वो क्या है, सेवन है, और डेटा एट टू जो है वो क्या है, फोर है। तो ये फर्स्ट इटरेशन था, इसलिए हमने ये वाले लूप को देखा, ये सॉरी ये वाले डेटा सेट को देखा। अब हमें ये वाले डेटा सेट को देखा।
Data at zero seven, data at two four. Again यही कंडीशन, जे वाला लूप हम चला रहे हैं तो हमेशा जे वाले लूप में आप देख सकते हैं हमेशा हमें ये वाला कंडीशन ही देखना है। तो इफ़ डेटा एट आई जो कि है seven greater than data at J जो कि क्या है फोर, तो seven is greater than four, ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है या नहीं? Yes, seven is greater than four. तो हमें क्या करना है, टेम्प के अंदर किसे ले लेना है, डेटा एट जे। अभी देखिए यहाँ पे डेटा एट जे क्या है हमारा फोर, क्योंकि जे का वैल्यू टू है, डेटा एट जे जो है वो क्या है फोर। तो टेम्प के अंदर हमारा क्या स्टोर हो जाएगा, फोर स्टोर हो जाएगा। ओके, अब यहाँ पर डेटा एट जे यानी सेकेंड पोजीशन पे हम क्या करेंगे, किससे पास कर देंगे, डेटा एट आई। तो डेटा एट आई हमारा क्या है, यानी जीरो पोजीशन में क्या है, सेवन है। तो इस सेवन को अब हम क्या करेंगे, डेटा एट जे यानी डेटा एट सेकंड पोजीशन हम क्या कर देंगे, इंसर्ट कर देंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने सेकंड पोजीशन में सेवन को क्या कर दिया, इंसर्ट कर दिया। अब हमें क्या करना है, डेटा एट आई यानी जीरोथ पोजीशन में, जीरोथ पोजीशन में हमें किससे स्टोर कर देना है, टेम्प को, और टेम्प में हमारा क्या स्टोर है, फोर। तो इस तरीके से हमने जीरोथ पोजीशन में किससे इंसर्ट कर दिया, फोर कर, फोर को कर दिया। तो बेसिकली हमने क्या किया, इस फोर को सेवन के जगह पे भेज दिया और इस सेवन को फोर की जगह पे भेज दिया। दैट्स इट, और हमने कुछ किया नहीं। तो प्रोग्रामेटिकली कुछ इस तरीके से थर्ड वेरिएबल को यूज़ करके हमने स्वैपिंग किया। तो आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि अगर आई का value data at ith position is greater than data at jth position, swap, otherwise leave it. तो यही लॉजिक जो है आपको सब में याद रख, सारे इटरेशंस में लगा। सो, अब जे का वैल्यू जब टू था तो हमने स्वैपिंग कर लिया है, अब जे का वैल्यू क्या हो जाएगा, थ्री। नाउ अब यहाँ पे देखिए, अब डेटा एट आई यानी जीरोथ क्या है, थ्री है, सॉरी फोर है। आप ऊपर वाले लूप को देखिए तो डेटा एट ज़ीरो अब क्या हो चुका है, फोर हो चुका है। अब data at sorry data at J यानी हमारा जे का वैल्यू जो है वो थ्री है, तो डेटा एट थ्री जो है वो क्या है, ऊपर वाले लूप में आप देख सकते हैं zero one two three, third index में क्या है हमारा थ्री है। अगेन हम यहाँ पे वही चीज़ चेक करेंगे, क्या कि क्या हमारा डेटा एट आई जो है वो greater than data of J है। तो डेटा एट आई है फोर, डेटा एट जे है थ्री, तो yes data at I is greater than data at J, तो फोर is greater than three. तो अगेन हम क्या कर देंगे, फोर और थ्री को आपस में स्वैप कर देंगे। तो इन दोनों की स्वैपिंग के बाद, ये थ्री और ये फोर के स्वैपिंग के बाद कुछ इस तरीके से हमारा डेटा सेट दिखेगा। तो देख सकते हैं आप, फोर के जगह पे थ्री है, थ्री के जगह पे फोर है। ओके, अगेन अभी जे का वैल्यू आगे बढ़ेगा, अब जे का वैल्यू हो गया फोर। अगेन हम फोर्थ पोजीशन में कौन सा एलिमेंट है हम यहाँ से देखेंगे क्या है, टू, लेकिन अब जीरोथ पोजीशन में क्या है, थ्री है। अब हमें अगेन सेम वही चीज़ करनी है, क्या कि क्या हमारा डेटा एट आई जो कि थ्री है greater than data at J जो कि टू है, ऑब्वियसली ग्रेटर है, तो हम क्या करेंगे अगेन थ्री और टू को यहाँ पर जो आपको दिखा है थ्री और टू से आपस में स्वैप कर देंगे। अब हमारे जीरोथ पोजीशन में आ चुका है टू और हमारा फोर्थ पोजीशन में आ चुका है थ्री। अगेन अब लूप जो है ये वाला जो फॉर लूप है नेस्टेड वाला जे वाला, ये एक और इटरेशन आगे बढ़ेगा।
जो कि इसका लास्ट इटरेशन होगा फॉर दिस पास। तो जे का वैल्यू जब फाइव होगा, अगेन हम सेम कंपैरिजन करेंगे, तो डेटा एट आई है टू और डेटा एट जे यानी फिफ्थ पोजीशन में क्या है, वन है, और डेटा एट ज़ीरो टू है। तो data at I is greater than data at J, yes, zeroth position में जो टू है वो ग्रेटर है किससे, फिफ्थ पोजीशन में जो वन है उससे। तो इसका सीधा सा मतलब हमें क्या करना है, स्वैप करना है। तो आप देख सकते हैं हमने क्या कर दिया, स्वैप कर दिया है। अब टू और वन को हमने आपस में स्वैप कर दिया है, तो हमारा डेटा सेट कुछ इस तरह से दिख रहा है। ओके, सो अब अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखेंगे तो इस पास के ख़त्म होने के बाद, ओके, ये वाले पास के i is equals to zero जो हमारा फर्स्ट पास है उसके ख़त्म होते होते हमें हमारे डेटा सेट का सबसे छोटा एलिमेंट जो है वो यहाँ पे मिल चुका है। ओके, सो हमारा सबसे छोटा एलिमेंट जो है वो बबल आउट हो चुका है, निकल चुका है, इसलिए हम इसका नाम भी, इस एल्गोरिथम का नाम भी इसलिए बबल सॉर्ट दिया गया है। ओके, तो अब ये जे वाला लूप का रन जो है वो ख़त्म हो चुका है। अब हमारा ये जो आई वाला लूप है, जो पास वाला लूप है, अब वो एक स्टेप आगे बढ़ेगा क्योंकि इसके अंदर का कंटेंट एग्जीक्यूट हो चुका है, तो अब वो एक स्टेप आगे बढ़ेगा, यानी वो अपने नेक्स्ट एलिमेंट में इटरेट होगा। अब इसका वैल्यू आई का वैल्यू ज़ीरो था, अब आई का वैल्यू क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। अब अब आई का वैल्यू वन है तो ये जो जे वाला लूप है ये अभी कहाँ से स्टार्ट होगा, रन कहाँ से इटरेशन स्टार्ट करेगा, ऑब्वियसली टू से स्टार्ट करेगा, क्योंकि ये वाला लूप जो है वो हमेशा आई प्लस वन से चलने वाला। आई का वैल्यू अगर वन है तो जे वाला लूप कहाँ से शुरू होगा, टू से शुरू होगा लास्ट एलिमेंट तक, यानी फिफ्थ पोजीशन तक। सो सेम वही लॉजिक है। अगेन अब पूरा पहले पूरा जे वाला इटरेशन, जे वाला लूप जो है वो पूरा ख़त्म होगा, उसके बाद में जाके आई वाला लूप जो है एक इटरेशन आगे बढ़ेगा। सो अगेन अभी जे वाला लूप स्टार्ट हो रहा है, जे का वैल्यू टू है तो डेटा एट वन यानी हमारा आईथ पोजीशन में डेटा जो है वो क्या है, अगेन यहाँ पर के लिए आप कौन सा डेटा सेट देखेंगे, ये वाला। Okay, last updated data set हमारा ये है, तो आप इससे रेफर करेंगे। तो यहाँ पे देखिए डेटा एट आई यानी हमारा जो वन है वो क्या है, एट है। ओके, और डेटा एट जे यानी टू पोजीशन पे क्या है, सेवन है। ओके, सो सेम लॉजिक, या तो सेम लॉजिक है, हमें अगेन चेक करना है क्या डेटा एट आई यानी हमारा जो एट है ये greater than data at J यानी सेवन, यस। तो हम क्या करेंगे, स्वैपिंग करेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे स्वैप हो जाएगा। अब यहाँ पे याद रखिएगा आई का वैल्यू वन है तो ये वाले पोजीशन में, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एट था वन फर्स्ट पोजीशन में और सेकंड पोजीशन में क्या था, सेवन। अब यहाँ पे दोनों स्वैप हो जाएंगे तो अभी फर्स्ट पोजीशन में आ चुका है सेवन और सेकंड पोजीशन में आ चुका है एट, तो स्वैप हो चुके हैं। अब हम ये वाले डेटा सेट को रेफर करेंगे। अब जे का वैल्यू होगा थ्री, तो जब जे का वैल्यू थ्री होगा तो अगेन डेटा एट जे होगा हमारा फोर, क्योंकि zero one two three third position में हमारा डेटा है फोर, और आईथ पोजीशन में हमारा डेटा अब क्या है seven. Again data at I is greater than data at J, हम अगेन क्या कर देंगे, स्वैप कर देंगे। सेवन और फोर, ये यहाँ पे सेवन है, यहाँ पे फोर है, ये दोनों आपस में स्वैप हो जाएंगे। तब आप देख सकते हैं अब आईथ पोजीशन यानी फर्स्ट पोजीशन में हमारा डेटा जो है वो क्या है, फोर है, और हमारे थर्ड पोजीशन में डेटा जो है, जैसे कि हमने अभी स्वैप कर लिया है, तो अब यहाँ पे डेटा आ जाएगा सेवन। अभी जे का वैल्यू होगा four, again data at four क्या है थ्री, और डेटा एट सॉरी वन जो है वो क्या है फोर। तो अगेन हमारा आई का वैल्यू जो है यहाँ पे वन है, जे का वैल्यू जो है यहाँ पे फोर है। तो data at I is greater than data at J, yes data at I is greater than data at J, तो हम क्या करेंगे, स्वैप करेंगे। तो आप देख सकते हैं फोर और थ्री दोनों को हमने क्या कर दिया, आपस में स्वैप कर दिया है। तो फोर के जगह पे थ्री है और थ्री के जगह पे फोर है। अगेन अब आई का वैल्यू, जे का वैल्यू आगे बढ़ के हो जाएगा नेक्स्ट वाला एलिमेंट यानी फाइव। अगेन डेटा एट फाइव देख सकते हो आप, डेटा एट आई भी आप देख सकते हो, डेटा एट जे भी आप देख सकते हो। Anyway again data at I is greater than data at J, तो हम अगेन क्या करेंगे, स्वैपिंग करेंगे। तो थ्री और टू आपस में स्वैप हो जाएंगे और अब आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे हमारा फर्स्ट पोजीशन में, आइथ पोजीशन में हमें क्या मिल रहा है टू, और लास्ट यानी हमारा जेथ पोजीशन जो था, मतलब लास्ट अपडेटेड जेथ जो पोजीशन था वहाँ पे हमें मिल रहा है थ्री। सो अगेन ये वाला जो पास है इसके ख़त्म होते होते हमें जो सेकंड स्मॉलेस्ट एलिमेंट है वो मिल चुका है, कौन से पोजीशन में, हमारे आइथ पोजीशन में। तो जो भी आप देखेंगे, जो भी आपका पास का वैल्यू होगा यानी जो भी आपका आई का वैल्यू होगा, उसी पोजीशन में आपको सबसे स्मॉलेस्ट एलिमेंट मिलेगा। जब आई का वैल्यू ज़ीरो था तो आपको जितने भी पूरे डेटा सेट थे उसमें से सबसे छोटा एलिमेंट आपको जीरो पोजीशन में मिल गया। अब अब यहाँ पे जब आई का वैल्यू वन हुआ तो एट द एंड पूरा इटरेशन खत्म होते होते, पास खत्म होते होते आपको आइथ पोजीशन यानी वन फर्स्ट पोजीशन में आगे के एलिमेंट्स से सबसे छोटा एलिमेंट मिल गया। अब यहाँ पे आगे भी आपको नज़र रखना तो आपको पता चलेगा। अब यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे देखिए आप सेकंड पोजीशन आई का वैल्यू टू था तो टूथ पोजीशन में आपको बाकी एलिमेंट्स में से सबसे छोटा एलिमेंट मिल गया। इस तरीके से ये जो है बबल सॉर्ट जो है वो काम करता है। सो ये वाला इटरेशन, ये वाला पास का जो, ये वाला जो पास है इसके ख़त्म होते होते जो सेकंड स्मॉलेस्ट एलिमेंट है वो भी बबल आउट हो चुका है। ओके, तो वन और टू डेटा सेट के सबसे छोटे दो एलिमेंट्स जो हैं वो निकल चुके हैं। अब हमारा इनर लूप जो है वो एग्जीक्यूट खत्म हो, एग्जीक्यूट करके हो चुका है, तो अब हमारा आउटर लूप जो है वो एक इटरेशन आगे जाएगा। अब आई का वैल्यू ज़ीरो और वन हो चुका है तो अब क्या होगा, डेफिनेटली टू होगा। तो जे वाला लूप जो है वो आई प्लस वन यानी टू प्लस वन थ्री से लेके फाइव तक जो है वो चलने वाला है। अब देख सकते हैं यहाँ पे जब जे का वैल्यू थ्री होगा तो डेटा एट जे हम इसे रेफर करेंगे, थर्ड पोजीशन ज़ीरो वन टू थ्री क्या है सेवन, और डेटा एट आई जो है वो क्या है आई का वैल्यू क्या है हमारा टू, तो डेटा एट आई ने ज़ीरो वन टू क्या है, एट है, तो वो आएगा। ओके, सो अब सेम वही logic, data at I is greater than data at J, yes बिल्कुल। तो हमें क्या करना होगा, स्वैपिंग करना होगा। तो आप देख सकते हैं एट और सेवन का पोजीशन जो है वो तो वही है, लेकिन मतलब एलिमेंट्स जो है वो स्वैप हो चुके हैं। तो एट और सेवन, एट जो था वो सेकंड में था और सेवन जो था वो थर्ड पोजीशन में था। अब यहाँ पे एट सेवन जो है वो सेकंड पोजीशन में, एट जो है वो थर्ड पोजीशन। अब जे का वैल्यू हो जाएगा फोर। अगेन सेम वही डेटा एट जे हमें क्या है, हमें यहाँ पे देखना है डेटा एट जे क्या है हमारा फोर है। डेटा एट आई, आई यानी टू, तो डेटा एट टू हमारा क्या है seven. Again data at I is greater than data at J, yes, तो हमें क्या करना पड़ेगा, अगेन स्वैप करना होगा। आप देख सकते हैं फोर और सेवन आपस में जो है वो स्वैप हो चुके हैं। अगेन एक इटरेशन आगे बढ़ेगा हमारा इनर लूप, तो जे का वैल्यू हो जाएगा five. So data at J यानी फिफ्थ पोजीशन में है, हमें क्या मिल रहा है इधर से थ्री, और यहाँ पे देख सकते हैं आप थ्री है फिफ्थ पोजीशन में। और डेटा एट आई, आई, आई का वैल्यू क्या है टू, तो डेटा एट आई यानी सेकंड पोजीशन में क्या मिलेगा फोर, जो कि यहाँ पे है फोर है। अब सेम वही comparison, is data at I greater than data at J, yes it is greater, four is greater than three, तो हम सिंपली क्या कर देंगे, स्वैप कर देंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने फोर और थ्री के पोजीशन को भी आपस में स्वैप कर दिया है। तो ये वाले पास के ख़त्म होते होते आप देख सकते हैं कि हमें अगर आप असेंडिंग ऑर्डर में देखने जाएँ तो स्मॉलेस्ट जो थर्ड एलिमेंट होगा वो हमें यहाँ पे मिल जाएगा। ओके, इसे मैं हटा देता हूँ। सो अब अगेन इनर वाला लूप का एग्जीक्यूशन खत्म हुआ तो हमारा आउटर लूप एक स्टेप आगे जाएगा। आउटर लूप जब जाएगा तो क्या हो जाएगा, अब आई का वैल्यू पहले ज़ीरो वन टू हो चुका है तो अब क्या होगा थ्री। तो अब हमारा फोर्थ पास जिसमें आई का वैल्यू जो है वो क्या है थ्री है। यहाँ पे हमारा थर्ड स्मॉलेस्ट एलिमेंट भी बबल आउट हो चुका है। सो अब जब आई का वैल्यू थ्री है तो इनर लूप जो है वो अगेन आई प्लस वन से लेके साइज तक यानी साइज से कम तक चलेगा। तो इनर लूप जो है वो कहाँ से कहाँ तक चलेगा, डेफिनेटली आई का वैल्यू थ्री है तो जे का वैल्यू जो है वो फोर से लेके साइज माइनस वन तक चलने का, तो साइज हमारा सिक्स होगा, उससे एक कम यानी फाइव। तो जब जे का वैल्यू फोर होगा तो आप यहाँ यहाँ वाले डेटा सेट को रेफर करिए, तो डेटा एट आई यानी थर्ड पोजीशन ज़ीरो वन टू थ्री क्या है एट है, तो डेटा एट आई हमारा क्या है एट। और डेटा एट जे यानी फोर्थ पोजीशन में कौन सा डेटा है हमारा ज़ीरो वन टू थ्री फोर, कौन सा डेटा है सेवन। तो यहाँ पे हमारा डेटा एट जे जो है वो क्या है सेवन, हमारा जे का वैल्यू फोर था और आई का वैल्यू थ्री था, तो उसके हिसाब से हमने यहाँ से डेटा लिया। अब डेटा एट आई यानी eight is greater than data at J seven से डेफिनेटली यस, तो हम क्या करेंगे एट और सेवन की पोजीशन जो है वो यहाँ पे हमें क्या पोजीशन तो सेम रहेगा, एलिमेंट्स को हमें क्या करना होगा स्वैप करना होगा। तो एट और सेवन आप देख सकते हैं यहाँ पे आपस में क्या हो चुके हैं स्वैप हो चुके हैं। और ये सारी स्वैपिंग जो है वो एवरी टाइम जब भी ये स्वैपिंग हो रही है ये हमेशा ये टेम्प्रेरी वेरिएबल वाले हिस्से से ही हो रही है। जब ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रहा है तो डेफिनेटली ये वाला पार्ट जो है ये स्वैपिंग का लॉजिक है, तो उससे ही हमारा एलिमेंट्स जो है वो स्वैप हो रहा है। अब जब जे का वैल्यू हो जाएगा फाइव तब क्या होगा, तो हमारा डेटा एट जे यानी फिफ्थ पोजीशन है फोर और डेटा एट आई यानी थर्ड पोजीशन में हमारा डेटा जो है वो क्या है? थ्री नहीं सेवन ज़ीरो वन टू थ्री यानी क्या है? Seven so data at I is greater than data at J yes तो अगेन हमें क्या करना होगा? सेवन और फोर को आपस में स्वैप करना होगा, जो कि यहाँ पे हो चुका है। पहले सेवन यहाँ था और फोर यहाँ था, अब स्वैपिंग के बाद फोर फोर्थ थर्ड पोजीशन में आ चुका है और सेवन जो है वो फिफ्थ पोजीशन में आ चुका है। अब ये लूप, ये वाला जो पास है इसके ख़त्म होते होते आप देख सकते हैं फोर्थ स्मॉलेस्ट एलिमेंट जो कि फोर है वो भी बबल आउट हो चुका है। ओके, सो अब हमारा इनर लूप का एग्जीक्यूशन खत्म हुआ तो अगेन हमारा आउटर लूप एक स्टेप अहेड जाएगा। ज़ीरो वन टू थ्री हो चुका है, तब हमारा आई का वैल्यू जो है वो क्या होगा? फोर होगा। और यही हमारे आई वाले इटरेशन यानी हमारे पास वाले इटरेशन का लास्ट इटरेशन है। तो अब आई सॉरी पास वाले लूप का लास्ट इटरेशन है। तो अब जब आई का वैल्यू फोर है तो अगेन जे वाला जो लूप है वो कहाँ से कहाँ तक चलेगा? डेफिनेटली आई प्लस वन से लेके साइज तक। आई का वैल्यू फोर है तो जे वाला जो लूप है वो फोर से सॉरी फोर प्लस वन यानी फाइव से साइज से एक कम यानी फाइव यानी बेसिकली एक ही एलिमेंट में इटरेट होगा, यानी एक ही एलिमेंट में ही वो बेसिकली इटरेट करेगा, यानी बेसिकली एक ही एलिमेंट जो है वो एग्जीक्यूट होने वाला है। तो देख लेते हैं, तो आई का वैल्यू फोर है तो data at fourth in fourth position क्या है? एट। ओके, और जे का वैल्यू हमारा फाइव है तो डेटा एट फिफ्थ पोजीशन जो है वो क्या है? Seven. So data at ith position जो कि एट है is greater than data at jth position जो कि seven. Obviously eight is greater than seven, तो हम क्या कर देंगे? सेवन और एट के पोजीशन को आपस में स्वैप कर देंगे। सो फाइनली अब जे वाला लूप जो है वो ख़त्म हो चुका है क्योंकि एक ही एलिमेंट था। अब आई का इटरेशन भी ख़त्म हो चुका है, सो अभी आगे एग्जीक्यूट नहीं होने वाला है। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं तो बेसिकली अब ये दोनों लूप्स का एग्जीक्यूशन खत्म हो चुका है, तो ये क्या कर देगा, हमारा जो फाइनल डेटा सेट यानी ये वाला जो डेटा है इसको क्या कर देगा, रिटर्न कर देगा। अब अगर आप ध्यान से देखेंगे ये डेटा सेट पूरी तरीके से सॉर्टेड है असेंडिंग ऑर्डर में, जो कि हम असेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट कर रहे थे, इसलिए असेंडिंग ऑर्डर में ये पूरी तरह से क्या है, सॉर्ट। तो अब यहाँ पे आप देखेंगे लास्ट वाले जो लूप था, लास्ट वाला जो पास का जो इटरेशन था, इसमें हमारे लास्ट के मतलब फिफ्थ स्मॉलेस्ट एलिमेंट और साथ में सिक्स्थ भी दोनों बबल आउट हो चुके हैं। तो हमारा डेटा सेट जो है कम्प्लीटली असेंडिंग ऑर्डर में अभी सॉर्टेड है। सो आई होप आपको इस एग्जाम्पल के साथ में पूरी तरह से इस कोड का लॉजिक जो है, अगर पहले कुछ डाउट रहा होगा तो वो क्लियर हो चुका होगा। I hope bubble sort अब आपके दिमाग में सॉर्टेड है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमने इतने सारे पासेस और इतने सारे कंपैरिजन्स में कई दफ़ा स्वैपिंग की है, कंपैरिजन्स भी बहुत बार हुए, जो कि बबल सॉर्ट का एक डिसएडवांटेज है, और इसे किस तरीके से सिलेक्शन सॉर्ट ने ओवरकम किया है वो हम आगे आने वाले सिलेक्शन सॉर्ट के वीडियो में देखेंगे। सो दैट्स इट. सो अब अगर आपका ये पूरा कंसेप्ट क्लियर हो चुका है, सो अब हम इम्प्लीमेंटेशन की तरफ आगे बढ़ेंगे।
Now one more thing, अगर अब यहाँ पर मैंने असेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट किया तो आपको डाउट आ सकता है कि अगर मुझे डिसेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट करना है तो मैं क्या करूँ। Just as I told in my theory video, तो यहाँ पर ये जो ये वाला साइन है इसे आपको बस चेंज कर देना है। अब यहाँ data at I is greater than data at J है, आपको इसे उल्टा कर देना है कर देना है तो ये क्या हो जाएगा, data at I is lesser than data at J. बस इतना अगर आप करेंगे तो ये जो डेटा सेट है ये असेंडिंग के बजाय डिसेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट होगा, क्योंकि उन दैट केस जो कंपैरिजन होगा वो कुछ इस तरह से होगा कि अगर आइथ पोजीशन का डेटा जो है वो जेथ पोजीशन से छोटा है तो ही स्वैपिंग करना है, अदरवाइज नहीं। और उस केस में आपको हर एक पास के ख़त्म होने के बाद, जैसे हमें यहाँ पे सबसे स्मॉलेस्ट एलिमेंट मिल रहा था वैसे आपको लार्जेस्ट एलिमेंट्स जो है वो मिलते, first largest, second largest, third largest, इस तरीके से लार्जेस्ट लार्जेस्ट एलिमेंट्स जो हैं वो आपको हर पास के एंड में मिलते जाएंगे। ओके, सो अब हम इसका इम्प्लीमेंटेशन देख लेते हैं। सो, चलिए अब हम हमारा डेटा सेट क्रिएट करते हैं। सो डेटा पे कोई भी नाम आप दे सकते हैं। अब यहाँ पे हम कुछ वैल्यूज़ देते हैं, जैसे twenty one three nine nine या ट्वेंटी फोर डॉट्स जा रहे हैं। ओके, तो एनीवे कुछ भी दे सकते हैं आप। टेन मैं दे देता हूँ फोर्टी फोर, फोर्टी फाइव दे देते हैं या। सो अब मुझे क्या करना है, इस डेटा को सॉर्ट करना है, इस डेटा सेट को मुझे सॉर्ट करना है। तो मैं क्या करूँगा, bubble sort वाले फंक्शन को कॉल करूँगा, जो कि पहला पैरामीटर के तौर पे डेटा सेट को ही लेगा जो कि हमारा डेटा है, और सेकंड पैरामीटर में उसका साइज लेगा। तो let's do that. So bubble sort को हम कॉल करते हैं। Bubble sort algorithm से हमें हमारे डेटा सेट को सॉर्ट करना है। तो पहला पैरामीटर क्या होगा, डेटा सेट, और हमारा डेटा सेट यहाँ पे क्या है, डेटा ही है। आप दूसरा नाम भी दे सकते हैं, चलो दूसरा नाम दे देते हैं, से मार्क्स। ओके, या तो यहाँ पे हमारा डेटा सेट का नाम होगा मार्क्स, और उसकी साइज हमें देनी है, तो length of marks, spelling mistake नहीं होनी चाहिए, अदरवाइज आपको एरर आएंगे। नाउ सी, अब ये Bubble Sort को जब आप कॉल करोगे तो ये कुछ रिटर्न कर रहा है डेटा, तो जो कि एक डेटा सेट है, तो उसे भी आपको स्टोर करके रखना होगा। ओके, तो हम उसे सॉर्टेड डेटा करके एक वेरिएबल में अंदर स्टोर कर देते हैं। तो Bubble Sort बेसिकली हमें क्या करेगा, ये मार्क्स वाले डेटा सेट को सॉर्ट करके देगा जो कि हमारे सॉर्टेड डेटा में स्टोर है। अब हम sorted as well as unsorted दोनों डेटा को प्रिंट कराते हैं, दोनों डेटा सेट को प्रिंट कराते हैं। प्रिंट अनसॉर्टेड, यानी जो सॉर्ट नहीं है, अनसॉर्टेड डेटा सेट ला चुका है हम गया। अगर हम यहाँ पे दे देते हैं हमारा डेटा सेट का नाम जो कि क्या है, मार्क्स। ओके, वैसे ही मैं कॉपी कर लेता हूँ ये। अब अब मैं इस पर यहाँ सॉर्टेड डेटा के लिए भी प्रिंट करा देता हूँ। चेंज कर देते हैं अब हम, अब ये होगा सॉर्टेड डेटा सेट और यहाँ पे हम हमारे सॉर्टेड डेटा यानी इसे जो है ये पास कर देंगे। दैट्स इट. फाइल को अब हम सेव कर देते हैं। अब मैं शेल ओपन करता हूँ और उसमें हम इसे रन करते हैं। So as you can see यहाँ पे आपको पाइथन का शेल आपको दिख रहा होगा। So now let's run it. आप शॉर्टकट की F5 भी यूज़ कर सकते हैं। सो, मैंने यहाँ पे अभी रन कर दिया है और अब यहाँ पे आप देख सकते हैं अनसॉर्टेड डेटा सेट जो है वो प्रिंट हो रहा है 21 3 9 2 10 45, यही मैंने दिया था हमारा अनसॉर्टेड डेटा सेट। और उसके बाद में हमारा सॉर्टेड डेटा सेट भी प्रिंट हो रहा है असेंडिंग ऑर्डर में 2 3 9 10 21 एंड 45, जो कि एब्सोल्युटली परफेक्ट रिजल्ट है। ओके, सो अब हम एक बार डिसेंडिंग ऑर्डर से भी ट्राई करते हैं। तो जो क्या मैंने कहा था इससे आपको सिर्फ चेंज कर देना है। फाइल को अब हम सेव करते हैं, फिर मैं लिख देता हूँ in descending order, descending order. File को अब हम सेव करते हैं and let's run it. So यहाँ पे आप देख सकते हैं sorted data set in descending order क्या आ रहा है 45, 21, 10, 9, 3 एंड 2, बिल्कुल उल्टा ऑर्डर में आ रहा है। सो ये कोड हमारा बिल्कुल परफेक्टली काम कर रहा है। सो आई होप आपको पूरी तरह से बबल सॉर्ट का लॉजिक क्लियर हो चुका है practically as well as theoretically. So that's it for today guys, thank you.